Hello everyone, welcome to our channel Study Isle. एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल Study Isle में स्वागत है। तो आज मैं आपके सामने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो tables लेके आया हूँ कि आप जनरली क्या होता है बच्चे ये टेबल याद नहीं कर पाते हैं, वो भूल जाते हैं, ठीक है। और हमें पता है कितना यूज़फुल है हमारे किसी भी एग्जाम के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का टेबल। साइन 30, साइन 0, साइन 45, कॉट 45, बहुत ज़्यादा इसका यूज़ होता है, ठीक है। तो एक तो मैं जब tricks बताऊंगा एक वो आप tricks याद कर सकते हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग टेबल आपको याद होनी चाहिए क्योंकि आप डायरेक्टली वैल्यू सॉल्व पुट करके सॉल्व कर सकते हो, टाइम कम से कम लगेगा, ठीक है। अब इससे क्या होगा, आप ये निकालने बैठोगे एग्जाम में थोड़ा सा टाइम लॉस होगा, लेकिन हाँ अगर आपको कहीं पे भी डाउट है तो question गलत करने से अच्छा है आप ये टेबल फ्रेम कर लो, खुद से बना लो, एक बार श्योर हो जाओ कि हाँ आपने जो वैल्यू रखा है वो सही है, उसके बाद question सॉल्व करो, ठीक है। अगर भूल जाते हो तो इसको यूज़ करो, लेकिन इन जनरल आप टेबल याद रखने की कोशिश करो, ठीक है। बार बार एग्जाम में इतना टाइम नहीं होगा कि हम बार बार हम वैल्यू निकाल लें, वैल्यू निकाल लें trick से, ठीक है। तो याद रखने की tricks क्या है, अगर इनके साथ भूलते हो तो करना क्या है, अगर सिर्फ आप सिर्फ साइन का याद रखते हो तो आपको पता है सिर्फ साइन के हेल्प से हम बाकी सब फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। साइन के हेल्प से हम बाकी सब फाइंड कर सकते हैं, सिर्फ साइन अगर आ जाएगा आपके पास तो करना कुछ नहीं। यहाँ पर टेबल हमें फाइंड क्या याद किस हमें याद रखना होता है 0 डिग्री के लिए, 30, 45, 60, 90 के लिए, बस इन पांच एंगल के लिए याद रखना होता है, ठीक है। तो करना क्या होता है, कुछ नहीं करना, यहाँ पे लाइन से 1 2 3 हमें 0 से स्टार्ट करेंगे और यहाँ से 0 1 2 3 4 लिख देंगे, ठीक है। 0 1 2 3 4, ठीक है। तो करना क्या है, यहाँ पे हमने लिखा 0, ठीक है, फिर लिखा 1 2 3 4, ठीक है। यहाँ पे 0 आएगा, यहाँ पे 1 2 3 4। अब सबको हमने 4 से डिवाइड कर दिया, हर एक को 4 से डिवाइड कर देना है तुम्हें, ठीक है। ये 0 डिग्री के लिए, ये 30 के लिए, ये 45 के लिए, ये 60 के लिए, 90 के लिए, और फिर सबका रूट ले लो, फिर सबका रूट लेना है। ये काम करने के बाद सबका रूट लेना, तो इससे क्या होगा, 0.4, तो 0 हो जाएगा, रूट 0 क्या हो जाएगा, 0। तो बेसिकली इसकी जीरो वैल्यू क्या आ जाएगी, 0, साइन 0 0 हो जाएगा। 1/4, अंडर रूट 1/4 क्या हो जाएगा, 1/2, साइन 30 1/2। यहाँ पे क्या किया हमने, इसे कैंसिल आउट कर दिया 1/2, तो 1/2 रूट में आ जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा 1/√2, ये आ गया 1/√2। यहाँ पे क्या आ जाएगा, अपॉन में 4 है ना, रूट में बाहर क्या आ जाएगा 2, ऊपर क्या हो जाएगा रूट थ्री, तो ये तुम्हारा आ गया रूट थ्री अपॉन टू, और ये फोर फोर कैंसिल आउट, क्या बचा वन, रूट वन की वैल्यू क्या आती है वन। तो ये तुम्हारा साइन का टेबल बन गया। अब साइन का बन गया, अब एक साइन का बन गया, सबका बना सकते हो। कॉस का बनाने के लिए क्या करना है, तुम्हें इसी टेबल को उल्टा लिखना है। Zero half one by root two, root two, root three by two, one को उल्टा कर दो, मतलब अब यहाँ से स्टार्ट करो वन, ठीक है, फिर क्या रूट थ्री बाई टू वो यहाँ लिखो, फिर क्या वन बाई रूट टू ये यहाँ आ जाएगा, फिर क्या वन बाई टू यहाँ आ जाएगा, फिर क्या है जीरो ये यहाँ आ गया, ठीक है। तो हमने क्या किया, साइन के टेबल को पीछे से लिख दिया है, बस वो कॉस का टेबल बन गया तुम्हारा। अब टेन, अब हमें पता है टेन का टेबल बनाने के लिए टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta, ये हमें पता है, tan theta sine upon cos होता है। बस इन दोनों को डिवाइड करते जाओ, जीरो अपॉन वन, तो जीरो अपॉन वन क्या हो जाएगा जीरो, तो जहाँ साइन जीरो वहाँ पे टेन भी जीरो होता है। One by two root three by two, तो वन बाई टू को जब डिवाइड करोगे रूट थ्री बाई टू से, तो ये टू टू कैंसिल आउट, क्या बच गया वन बाई रूट थ्री, तो ये आ गया वन अपॉन रूट थ्री। यहाँ पे क्या है sine forty five half cos forty five half, sorry half one upon root two one upon root two, तो one upon root two one upon root two cancel out क्या आ जाएगा वन। इनको डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा रूट थ्री। अब यहाँ पे सब इसको डिवाइड करोगे नीचे क्या आ जाएगा जीरो, वन अपॉन जीरो, तो one zero one upon zero not define होता है, ठीक है, याद रखना ये नॉट डिफाइंड होता है, इनफाइनाइट मत बोलना, नॉट डिफाइन होता है ये, ठीक है, डिफाइन नहीं किया गया इसे, इनफाइनाइट अलग होता है, नॉट डिफाइन अलग होता है। अब कॉट का लिखना है, हमें पता है कॉट क्या होता है, कॉट एक तो हमें पता है कॉट क्या होता है, कॉट थीटा होता है cos theta upon sine theta. दूसरा कॉट थीटा क्या होता है वन अपॉन टेन थीटा। तो इन दोनों में से किसी को भी यूज कर सकते हो कॉट के लिए, कॉस अपॉन साइन, तो कॉस को साइन से डिवाइड कर दो, ठीक है, या फिर वन अपॉन टेन, तो चलो वन अपॉन टेन कर लेते हैं, टेन का रेसिप्रोकल तो जीरो, वन अपॉन जीरो क्या हो जाएगा नॉट डिफाइंड। तो याद रखना जहाँ पे कॉस जीरो होता है वहाँ पे टेन नॉट डिफाइंड होता है, जहाँ पे साइन जीरो होता है वहाँ पे कॉट नॉट डिफाइन हो जाएगा। तो ये आ गया तुम्हारा नॉट डिफाइंड, ठीक है। अब इसका रेसिप्रोकल वन अपॉन रूट थ्री का रेसिप्रोकल, तो one upon one upon root three, तो ये क्या हो जाएगा रूट थ्री, वन का रेसिप्रोकल वन, रूट थ्री का reciprocal one upon root three, और यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो अपॉन वन, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा जीरो अपॉन जीरो। तो जहाँ पे टेन नॉट डिफाइन होता है वहाँ पे कॉट जीरो होता है, ये याद रखो, ठीक है। तो जहाँ पे साइन जीरो होगा वहाँ पे कॉट नॉट डिफाइंड होगा, जहाँ पे कॉस जीरो होगा वहाँ पे कॉट भी जीरो होगा, जहाँ पे कॉस जीरो होगा वहाँ पे टेन नॉट डिफाइंड होगा, जहाँ पे साइन जीरो होगा वहाँ पे टेन भी जीरो होगा। अब सेक के लिए बात करते हैं, तो सेक क्या होता है कॉस का रेसिप्रोकल, तो वन का वन आ जाएगा reciprocal, root three upon two का क्या हो जाएगा two upon root three, one by root two का क्या हो जाएगा रूट टू, वन बाई टू का टू और जीरो का रेसिप्रोकल वन अपॉन जीरो मतलब नॉट डिफाइंड। तो कहने का मतलब है जहाँ पे टेन नॉट डिफाइन होता है वहाँ पे सेक भी नॉट डिफाइंड होगा, जहाँ पे टेन नॉट डिफाइन होगा वहाँ पे सेक भी नॉट डिफाइन होगा, ठीक है। और जहाँ पे अब कॉसेक क्या होता है, साइन का रेसिप्रोकल, तो वन अपॉन जीरो ये भी क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइन। इनफाइनाइट मत देखना, नॉट डिफाइन। अब जहाँ पे साइन जीरो होगा वहाँ पे कॉसेक नॉट डिफाइन होगा और कॉट भी। तो इन जनरल जहाँ पे कॉट नॉट डिफाइन होगा वहाँ पे कॉसेक भी होगा, जहाँ पे टेन नॉट डिफाइन होगा वहाँ पे सेक भी होगा, क्योंकि इसके नीचे क्या आ जाता है, कॉस आ जाता है। अब बस साइन का रेसिप्रोकल कर दो, वन अपॉइंट टू का टू हो जाएगा, वन अपॉइंट रूट टू का रूट टू हो जाएगा, root three by two, two upon root three हो जाएगा, ठीक है, और ये वन का रेसिप्रोकल वन हो जाएगा। तो बेसिकली सेक वाले टेबल को उल्टा लिख दो, तुम्हारा कॉसेक का टेबल बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे रूट थ्री की जगह यहाँ पे ये रूट टू होगा, मिस्टेक से रूट ये रूट टू है, ठीक है, ये रूट टू है, सही कर लेना, यहाँ पे रूट टू है। तो ये था टेबल। हमने क्या किया, बस one two three zero one two three four five zero one two three four रखा, हर एक को फोर से डिवाइड किया, अंडर रूट ले लिया, तुम्हारा साइन का बन गया, साइन का बन गया तो किसी का भी बना सकते हो, ठीक है। तो ये एक method था। दूसरा जो method है बेसिक जो मैं बता रहा हूँ वो लेफ्ट हैंड है, ठीक है। तो बिना पूरा टेबल बनाने की जरूरत भी नहीं है, तुम्हें जिसका निकालना है उसका सीधा निकाल सकते हो। तो लेफ्ट हैंड रूल ये पहला method था। अब आ रहे हैं हम लेफ्ट हैंड रूल method पे। लेफ्ट हैंड रूल क्या बोलता है हमें, ठीक है, वो देखो, ठीक है, ये हमारा लेफ्ट हैंड है। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, ये हमारे लिए ये जो थंब है, ठीक है, ये जो थंब है ये 90 है, 60, 45, 30, 0। तो यहाँ भी साइन या कॉस निकाल लोगे तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखना, अगर तुम्हें कॉस की वैल्यू निकालनी है, अगर हमें कॉस की वैल्यू निकालनी है, अगर कॉस थीटा चाहिए, कॉस 0, कॉस 90, तो हम मूव करते हैं एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, उल्टा मूव करते हैं। और अगर हमें चाहिए होगा साइन थीटा, ठीक है, तो मूव करेंगे हम क्लॉकवाइज, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अगर साइन की वैल्यू निकाल रहे हो तो ऐसे मूव करो साइन के लिए, अगर कॉस की वैल्यू निकाल रहे हो तो कॉस के लिए ऐसे मूव करो एंटी क्लॉकवाइज। तो साइन के लिए क्लॉकवाइज, कॉस के लिए एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। अब क्या करना है, मान लो तुम्हें कोई पर्टिकुलर, अब यहाँ पे सीधा बता रहा हूँ, कोई तुम्हें पर्टिकुलर वैल्यू निकालनी, मान लो तुम्हें किसी ने कहा साइन 45 निकालो, ठीक है, तो 45, अब साइन के लिए हम क्या कर रहे हैं, ठीक है, साइन के लिए हमें बस देखना है जो 45 का मिडिल फिंगर है ना, ये 45, इसके नीचे कितनी उंगलियां आ रही है, दो आ रही है ना, दो आ रही है, तो बस तुम्हें क्या करना है, टू बाय फोर लिख के अंडर रूट में ले लेना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, one by root two, simple है। तुमने किसी ने पूछा साइन थर्टी बताओ, साइन थर्टी, ठीक है, तो साइन के बाद कितनी फिंगर आ रही है, साइन थर्टी के बाद ये थर्टी का फिंगर है, एक फिंगर है, तो वन बाय फोर लिखो, मतलब कि जो जितनी फिंगर है उसको फोर से डिवाइड करके रूट में ले लो, बस ये काम करना है, ठीक है। अब तुमसे पूछेगा कॉस नाइन, साइन नाइन्टी, तो देखो अगर तुमसे कोई पूछता है साइन नाइन्टी बताओ, तो नाइन्टी के बाद कितनी फिंगर है, क्लॉकवाइज मूव करना है, क्लॉकवाइज मूव करके देखो वन टू थ्री फोर, तो फोर अपॉन फोर से डिवाइड करना हर एक टर्म को, वन आ गया। कोई पूछेगा साइन जीरो बताओ, साइन जीरो, तो जीरो डिग्री के बाद कितनी फिंगर है, एक भी फिंगर नहीं है, तो ये zero upon four under root, ये क्या हो गया, जीरो आ गया। तो जो हमने टेबल ऊपर बनाया था बेसिकली वही है, बस यहाँ रिप्रेजेंट करने का तरीका यहाँ पे बिल्कुल अलग है, ठीक है। अगर तुमसे कोई कॉस का पूछता है, कॉस का देख लेते हैं, ठीक है। अगर तुमसे हमसे, हमसे कोई कॉस पूछेगा तो हम कॉस देख लेते हैं। कॉस के लिए बस हमें एंटी क्लॉकवाइज मूव करना है, ये ध्यान रखना, कॉस के लिए हमें एंटी क्लॉकवाइज मूव करना है। तो अब तुमसे कोई पूछता है कॉस सिक्सटी डिग्री बताओ, तो अब हम ऐसे मूव करेंगे, ऐसे, तो सिक्सटी के बाद कितना फिंगर आया, वन, तो वन लिखा, फोर से डिवाइड किया, अंडर रूट क्या आ गया, वन बाई रूट टू। कोई कॉस नाइन्टी पूछता है तो नाइन्टी के बाद कितनी फिंगर है यहाँ पे, एक भी फिंगर नहीं है नाइन्टी के बाद, क्योंकि कॉस है ना तो एंटी क्लॉकवाइज मूव करना है ऊपर, तो zero upon four under root क्या आ गया, जीरो। अब कोई हमसे पूछता है कॉस थर्टी बताओ, तो थर्टी के एंटी क्लॉकवाइज मूव करो ऊपर के साइड, थर्टी के बाद कितना फिंगर है, वन टू थ्री, तो ये हो जाएगा three by four under root लेना है, ये आ गया root three by two. Cos zero पूछता है हमसे कोई, तो कॉस जीरो क्या हो जाएगा, जीरो के बाद कितना फिंगर है, जीरो वाली फिंगर है, उसके बाद कितना फिंगर आ रहा है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो four upon four under root is equal to one आ गया। तो ये तुम्हारी साइन और कॉस की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब कोई टेन का पूछेगा तो तुमने साइन का निकाल लिया, कॉस का निकाल लिया, डिवाइड कर लिया। कोई कॉट का पूछेगा तो वन अपॉन टेन कर दिया, कोई सेक पूछेगा वन अपॉन कॉस कर दिया, कोई कॉसेक पूछेगा वन अपॉन साइन कर दिया, ठीक है। तो ये होता है या बेसिकली tricks फाइंड करने का ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल का, अगर आप भूल जाते हो तो। तो मैंने पहले भी बोला है आप याद रखने की कोशिश करो, याद रखोगे सबसे अच्छा है, टाइम बचेगा आपका। नहीं तो अगर ये करने जाओगे कभी कभी क्या होगा, एग्जाम में, कॉम्पिटिशन एग्जाम में, ओलंपियाड में टाइम कम होता है तो हम जल्दी जल्दी करने में भूल भी सकते हैं, हम सॉरी भूल नहीं सकते हैं, गलत भी कर सकते हैं।
तो बेटर है आप याद रखो। अगर याद नहीं रख, रख पाते हो, अगर भूल जाते हो, कहीं भी कन्फ्यूजन है, तो इस trick से आप आ, उस कन्फ्यूजन को दूर कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो आपने जो वैल्यू लिखी है, जो, जो यूज़ कर रहे हो सही है कि नहीं है, ठीक है। तो अगर ये tricks पसंद आया आपको तो वीडियो को शेयर करना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबा दो ताकि जब भी कोई नया वीडियो हम लोग अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए, ठीक है। तो ऐसे ही वीडियो के साथ हम आगे भी मिलेंगे अगले किसी लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही, ओके बाय।